हाँ तो भाई, rajkumar hirani की dunki movie रिलीज हो चुकी है, जो कि मैंने देख भी ली। और सुबह सुबह हॉल में इतना ज्यादा क्राउड था ना कि ऐसा लगा shah rukh khan खुद प्रीमियर में आने वाले हो। क्योंकि तुम लोग ये जरूर मानोगे, पठान एंड जवान के बाद shah rukh khan का मास मसाला फैन फॉलोइंग ना बहुत बढ़ चुकी है। लेकिन मैं पहले ही बता दूं, ये कोई मास एंटरटेनर फिल्म नहीं है, ये एक rajkumar hirani की मूवी है। जैसे कि हम देखते हुए आ रहे हैं, उनकी movies एक अच्छी स्टोरी पे चलती है, इमोशन पे डिपेंड करती है, कोई हीरो पे नहीं। अब ये जो लोग आए थे हॉल में, ये rajkumar hirani के फैंस थे या shah rukh khan के, ये तो नहीं पता, लेकिन अपने सपनों से निकल के मूवी को एंजॉय करने के बाद ऐसा लगा कि हाँ, ये टाइम वर्दी था। मतलब ऑब्वियस सा बात है यार, ये rajkumar hirani की मूवी है, खराब तो नहीं होने वाली। उनके ऊपर भरोसा है ना तुम्हारा, एक उम्मीद, एंड ये मूवी तुम्हारे उम्मीदों पर टिक भी जाती है। मूवी अच्छा खासा इमोशनल कर देगी आपको, बीच बीच में उतना हिलेरियस तो नहीं कहूंगा, लेकिन ह्यूमर जोक्स हैं जो एक फ्लो को मेंटेन करते हैं, कहीं पर तुम्हें बोर नहीं करता या क्रिंज फील नहीं करवाता। जहां इसकी स्टोरी दुनिया भर में चलती आ रही इलीगल इमिग्रेशन को और अच्छे से एक्सप्लोर करती है, इसके फायदे नुकसान के बारे में समझाती है, जो कि थोड़ा बहुत हमें ट्रेलर देखकर पता चल गया था। जहां कुछ दोस्त होते हैं जिन पे विदेश जाने का भूत सवार है अपने बेहतर भविष्य के लिए, जो उतना आसान नहीं होता, तो ये लोग हर मुमकिन कोशिश करते हैं अपने आप को साबित करने की, लेकिन उससे काम नहीं बनता। और तब इनके सामने आते हैं हार्डी का कैरेक्टर, जो इनको विदेश जाने में मदद करता है। उसका तरीका था कि हम लोग dunki फ्लाइट के जरिए जाएंगे, मतलब इलीगली, लेकिन इसमें चीजें उतनी आसान नहीं रहती, बहुत मुश्किलें आती हैं एंड उसके बाद मूवी का असली मजा आता है। यह मूवी ने जो टोन पकड़ा है ना, मजा आ जाएगा इसे देखकर। इस मूवी में वो पावर है कि आपको ये अपने इमोशन पे ही कैरी कर लेगा। जहां इसका फर्स्ट हाफ उतना इमोशनल या ड्रामेटिक फील नहीं होता, ये स्टोरी के स्टार्टिंग वाला फेज है, तो आपको एक सिंपल कॉमेडी एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करता है। जहां सेकंड हाफ इससे कई गुना डीप जाता है और तब आपको इस मूवी का मीनिंग पता चलेगा। कहीं ना कहीं मूवी आपको टच कर जाएगी। फर्स्ट हाफ में हंसी मजाक थोड़ा बहुत ज्यादा था, जिसमें से कुछ कुछ आपको हंसाएंगे जरूर। मूवी के अंदर सभी कास्ट का काम बढ़िया था, स्पेशली shah rukh khan एंड विकी कौशल का। भाई इनके लिए मूवी हाँ थोड़ा स्टैंड करती है। ऑल ओवर ये मूवी rajkumar hirani की एक अच्छी मूवी है। इसे मैं उनका बेस्ट काम तो नहीं बोल सकता, लेकिन ये उससे कम भी नहीं है। इसे आप फैमिली के साथ आराम से एंजॉय कर सकते हो। ये बनी ही है फैमिली के साथ देखने के लिए, तो जाइए इसका मजा लीजिए। एंड अगर तुमने देख लिया है तो अपना ओपिनियन मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए जाना। एम करते हैं पांच लाइक का, बस पांच लाइक कर देना। बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय।